फ्लड लाइट्स जली हुई हैं क्या हम बल्ले बाजों सो उम्मीद कर सकते हैं कि थोड़ी आतिश बाजियां देखने को मिलें आज गेंद बहुत शरारती होने कप्तान तयार है कॉल के लिए हैज चुना है कप्तान ने और यह लिए रहाँ बना आज अच्छा तो अन्जाम अच्छा आज पीद्या ही है किक शलामी जोड़ी करेंगे अच्छे तरीके से आधाज आधाज अच्छा तो अधाज समय है स्पिन के इंट्रोड़क्शन का शुरुआत कर रहे हैं और स्पिनर के साथ खराब टाइमेंग संकट के बादल मंडरा रहे हैं इस बल्लेबास तर चीते को बीचे छोड़ दें इतनी तेज भागा ये बल्लेबास इस सिंगल के साथ की है पारी की शुरुवात इनिंग्स को शुरू करने का इस से बहतर तरीका हो ही नहीं सकता फिल्डर का बढ़िया थ्रो एक दम्स टम्स के उपर जबर्दस स्वीप पैट्समन के द्वारा अंडरस्टैंडिंग्स तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गती गेथ पहले आई बल्लाबाद में समस्या अपने साथ लाई ये गें फिल्डर की अच्छी एफ़र और बढ़िया थ्रो गे चोग्य के साथ ओवर समा कप्तान ने मीडियम पेसर को बुलाया है अटैक का दिराश है फिल्डर क्योंकि मौका था छिटा गया इनके हाथ से हवा में खेला ये शौट खाली स्थान को किया टारगेट हाथे में जोडे चार रन करत पाली स्थान के साथे माँ ना ना बिल्कुल नहीं पड़ पाए इस गेंद को और अब भस गए है बल्ले बास फूर्ती से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो शुरुवात तो अच्छी थी लेकिन हुआ एक अबरप एंड बढ़िया पकड़ा कैच और इस इनिंग की पहली विकेट गेंद बास के नाम तौफे में दे गए अपनी विकेट अगर मैंने ऐसा किया होता तो मैं अपने आप से बहुत नाराज होता फ्रीज पर आए हैं नहीं बने बास मीद्य यह है कि टीम प्लान के साथ वो जुड़े रहेंगे और एंकर का रोल अदा करेंगे यह आउट करार दिया है अंपायर ने लगता है कि अब रिव्यू की तरफ जाएंगे अंपायर ने डियारेस का किया है इस्तमाल रिव्यू मांगा है यहां उंगली खड़ी की है ओरिजिनल डिसीजन आउट था आउट रहेगा दूसरी गेंद, दूसरी सफलता, गेंद बाज is on a roll बल्ले बाजी टीम ने अब फैसला कर लिया है कि टॉप ओर्डर के जो महत्वपुन खिलारी है उन्ही को भेजा जाएगा अंडरस्टैंडिक तो अच्छी थी ही लेकिन उससे भी बहतर भागने की गती तालमेल का भाव जहां रन था नहीं वहां की मांग विकेट गवाया अब इन्हें सिरफ अपने बेसिक्स के साथ जुड़े रहना है अगर नीव मजबूत होगी तो इमारत बड़ी खड़ी हो सकती है इस मौके को चौके में किया तब्दील ओर गो गिया समाथ एक और ओर की समाथ ती और समय है बोलिंग में चेंज कर एक्सिलेंट इनिंग्स ओन सैट की दिशा में फ्लिक किया रन बटोरे फील्डरों गेंदवास का चाताल मेल बढ़िया थ्रोर विक सिंगल पारी की शुरुवात अच्छे अंदाज में फील्डर का बढ़िया थ्रो एक दंस टंस के ऊपर विक सिंगल पारी की शुरुवात अच्छे अंदाज में हाँ और ना में टाइम वेस्ट नहीं किया बढ़िया रनिंग बेट्वीन दविकेट्स समझ बूच के छुबा कर डाली ये स्लोर गें फूर्थी से भागना होगा अगर जीवित रहना चाहते हैं तो अलका सक हुटने को टेका है और पैडल स्वीप का किया है बढ़िया इस्तमार डेरेक्ट हिट का प्रियास लेकिन मिस किया स्टम्स को इसे कहते हैं बढ़िया फील्डेंग बल्लेबास एक एक रन के लिए तरस रहे हैं आखरी गेंद को डॉट खेल कर खुश तो नहीं होंगे बल्लेबास आखरी ओगी है शुरुआत और दर्शक दीरगा में बहुत सारा रोमांच फिल्लर की अच्छी है फ़ब और बढ़िया थो भी बढ़िया जज्जमेंट तेज रनिंग बढ़िया रन बटोर आख बल्लेबास ओने ये तो थोड़ी सी खराब सी गे नो बाल का इशारा मिलेगी फ्री है बोलर का नुकसान बल्लेबास का फाइदा अमपायर ने सिगनल की है फ्री हिट एक्शन में आम स्पीड में कोई बदलाव नहीं लेकिन गेंद आई है थोड़ा सा धी में घडिया स्लोर वन हैंट की पादी की समापती पर आया ये खूबजूरज शॉट रिस बार बड़े शॉट का फ्रेयास फील्डर का बढ़िया थ्रो एक तंस तंस के ऊपर एक्शन में ज़्यादा बदलाव नहीं लेकिन गेंद की गती में परिवरता फ्लोर वान कलाईयों का कलाकार है ये खिलाडी पैरों पे अगर डालोगे गेंद तो रन बड़े फील्डर की अच्छी एफ एप और बड़िया थ्रो भी वाक, पिकचर परिफेट शॉपक्शोप ट्रॉपक्चर, ट्रॉपक्ट परिवादा थ्रो प्रॉपक्शन ये खिल्डर्पक्शन लगता है कि अब रिव्यू की तरफ जाएंगे यहां थोड़ा सा और ध्यान से देखना पड़ेगा वहां परेज है या नहीं है डिवियेशन तो दिखी नहीं है लेकिन महीन सा किनारा टेकनोलोजी पकड़ लेगी तो फिर होने वाला है यह बहुत मुश्किल दोनों ही टीम नवर्वस है इस डिसीजन के महत्व को समझती है वो सुरक्षित है अंतर तक पता नहीं था कि कौन सी टीम मार जाएगी बाजी जीपने वाली टीम को बधाई लेके तारीफ करनी होगी जिस्ट सुर्षित है